हेलो दोस्तों, आज का टॉपिक है Ohm's law. ओम का नियम क्या होता है, इसको समझने की कोशिश करते हैं। तो फ्रेंड्स, एक वैज्ञानिक थे जिनका नाम था जॉर्ज साइमन ओम। ये हमेशा की तरह अपने लैब में एक्सपेरिमेंट कर रहे थे। तो एक दिन कुछ खास था, उस दिन उनके दिमाग की बत्ती जल गई और दिमाग की बत्ती जलने से हमें मिल गया Ohm's law, ओम का नियम। वो ईयर था अट्ठारह सौ सत्ताईस ईस्वी, जब जॉर्ज साइमन ओम ने ओम का नियम को दिया था। ये जानना चाहते थे कि इलेक्ट्रिक पोटेंशियल और इलेक्ट्रिक करंट के बीच में क्या रिलेशन होता है। जब इलेक्ट्रिक पोटेंशियल को हम बढ़ाएँगे तो इलेक्ट्रिक करंट पे क्या इफेक्ट पड़ेगा, ये जानने की कोशिश कर रहे थे। तो इलेक्ट्रिकल में तीन क्वांटिटी होती है, वोल्टेज, करंट और रेजिस्टेंस। वोल्टेज को पोटेंशियल भी बोल सकते हैं या ईएमएफ भी बोल सकते हैं। तो इन्हीं तीनों के बीच का जो रिलेशन होता है उन्हीं उसी को बताता है Ohm's law कि वोल्टेज और करंट के बीच में क्या रिलेशन है, करंट और रेजिस्टेंस के बीच में क्या रिलेशन है, इसके रिलेशन को ही बताता है Ohm's law. इसी को बोलते हैं Ohm's law. तो इस सर्किट से समझते हैं, एक सर्किट है, V क्या है, वोल्टेज है जो सप्लाई दिया गया है सर्किट को, I क्या है, इसमें बहने वाली करंट है, क्लोजेस्ट सर्किट है जिसमें करंट फ्लो हो रहा है, R क्या है, रेजिस्टेंस, इस सर्किट का रेजिस्टेंस है, या आर के जगह पर लोड भी यहाँ लिख सकते हैं, ये लोड है, लोड लगाया गया है। तो जो जॉर्ज साइमन ओम थे, इन्होंने बताया था कि जो इसमें बहने वाली करंट है, जो धारा है, वो V के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, जो इसमें अप्लाई किए हैं वोल्टेज उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, और जो इसका जो सर्किट का रेजिस्टेंस है इसके इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। तो इसको डेफिनेशन से समझते हैं कि the current passing through a conductor is directly proportional to the voltage and inversely proportional to the resistance. ये बोल रहा है कि जो कंडक्टर में, जो कन, कोई भी कंडक्टर में करंट जो फ्लो हो रहा है वो वोल्टेज के जो उसमें अप्लाई किया गया वोल्टेज है उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, और उसमें, उसमें जो रेजिस्टेंस है उसके इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। तो यहाँ पे I directly proportional V है और inversely proportional I inversely proportional R है, सर्किट का रेजिस्टेंस। तो यहाँ से आपको मिल जाएगा I बराबर V बटा R, V बटा R, और इसका यूनिट होता है एम्पियर, इसका यूनिट होता है करंट का क्या, एम्पियर। तो V क्या है, वोल्टेज है, I क्या है, करंट है, और R क्या है, रेजिस्टेंस है। अब कंडीशन क्या होता है, कंडीशन देखते हैं कि Ohm's law कौन सा कंडीशन में लगाया जाता है।
Ohm's law लागू करने का कंडीशन होता है कि टेम्परेचर should be constant होना चाहिए, तापमान कांस्टेंट होना चाहिए। ताप यहाँ लिखा गया है, टाइपिंग मिस्टेक है, यहाँ पे आप सुधार लीजिएगा, तापमान होगा, तापमान क्या होना चाहिए, कांस्टेंट होना चाहिए, तब Ohm's law लागू कर सकते हैं। और जनरली Ohm's law जो लागू होता है रेजिस्टिव सर्किट, जैसे आप एसी में Ohm's law लागू करेंगे तो वहाँ पे देखे होंगे कि इम्पीडेंस होता है, तो इम्पीडेंस का यूनिट भी क्या होता है, ओम होता है। एक तरह का वो रेजिस्टेंस जैसा बिहेव करता है। डीसी सर्किट में क्या होता है, रेजिस्टर होता है, तो वहाँ पे लागू होता है रेजिस्टिव। तो बोल सकते हैं इसको कि Ohm's law हम जनरली रेजिस्टिव सर्किट में लागू करेंगे। तो इसको एक ट्रायंगल से इसके फॉर्मूले को देखते हैं, Ohm's law के ट्रायंगल से फॉर्मूले को देखते हैं। तो ऊपर जो है ना, ऊपर वाला डिवाइड होगा, ऊपर और नीचे में डिवाइड होगा, नीचे जो है ना वो मल्टीप्लिकेशन होगा। तो यहाँ से देखेंगे हमको V निकालना है तो क्या होगा, इसको छुपा देंगे, V को छुपा देंगे तो बचा क्या, I into are बचा, तो R हो जाएगा, यहाँ पे I into are हो जाएगा, V बराबर I into are. अगर I निकालना है तो I को छुपा देंगे तो बचा क्या, V Y R. तो अभी बोले थे हम कि ऊपर वाले को डिवाइड करना है तो V divide R, V divide R, तो यहाँ I बराबर क्या हो जाएगा, V Y R हो जाएगा। और यहाँ पे R निकालना है तो R को छुपा देंगे हम, R को छुपा देंगे तो बचा क्या, V, V Y I बचा, तो V Y I हो जाएगा। तो इसका यूनिट क्या होता है, ओम होता है, और इसका क्या होता है, करंट का एम्पियर होता है, और वोल्टेज का होता है वोल्ट। तो यहाँ से पता हमको चलता है कि अगर आप वोल्टेज बढ़ा रहे हैं, वोल्टेज बढ़ा रहे हैं और रेजिस्टेंस को आप फिक्स रखें, रेजिस्टेंस फिक्स है, तो यहाँ से करंट आपको बढ़ेगा, करंट बढ़ेगा। यहाँ से देखेंगे कि अगर आप वोल्टेज को फिक्स रखें, वोल्टेज को फिक्स रखें और आप रेजिस्टेंस को बढ़ा रहे हैं, रेजिस्टेंस को बढ़ा रहे हैं तो आपको करंट, करंट को कम मिलेगा। इसलिए बोलते हैं इस इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है रेजिस्टेंस का करंट। यहाँ देखेंगे कि अगर आप वोल्टेज, यहाँ देखेंगे कि आप वोल्टेज को बढ़ा रहे हैं, वोल्टेज को बढ़ा रहे हैं और आप करंट सोच रहे हैं कि उतना ही रहे, यहाँ, यहाँ से भी रिलेशन देखेंगे, यहाँ पे क्या करेंगे कि आप वोल्टेज को फिक्स कर दिए, आप रेजिस्टेंस को बढ़ा रहे हैं, रेजिस्टेंस को बढ़ा रहे हैं तो यहाँ पे करंट भी क्या होगा, घटेगा, करंट भी आपको कम मिलेगा, डिक्रीज करेगा। तो I hope कि ट्रायंगल से आपको ये समझ में आ गया होगा। तो देखते हैं इसके करेक्टरिस्टिक्स को क्या होता है। तो करेक्टरिस्टिक्स जो इसका होता है, जो खींचते हैं ग्राफ, वो वोल्टेज और करंट के बीच में खींचते हैं। तो अभी बताए थे कि I directly proportional भी होता है। अगर आप वोल्टेज को बढ़ा रहे हैं, बढ़ा रहे हैं वोल्टेज को, आपको करंट भी बढ़ेगा, तो बढ़ेगा। यहाँ, यहाँ देखेंगे तो यहाँ कुछ और रहेगा, अगर आप वोल्टेज को घटाते हैं तो यहाँ कुछ और रहेगा, अगर और वोल्टेज को बढ़ा दें तो करंट बढ़ के यहाँ आ जाएगा। तो हमको इस एक लीनियर ग्राफ मिल जाएगा यहाँ पे। तो ये पूछा भी जा सकता है कि जो वोल्टेज और जो Ohm's law होता है, जो वोल्टेज और करंट के बीच में जो ग्राफ होता है वो कैसा होता है, तो ये लीनियर ग्राफ होता है। क्या होता है, लीनियर ग्राफ होता है। अब इसमें कुछ न्यूमेरिकल है उसको समझते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है कि एक सर्किट है, इसमें पाँच वोल्ट सप्लाई दिया गया है, एक एम्पियर का धारा बह रहा है, तो यहाँ पे रेजिस्टेंस निकालना है। तो अभी ट्रायंगल से हम लोग समझे थे कि आई बराबर क्या होता है, वी why are होता है। तो वोल्टेज भी पता है और एम्पियर भी पता है, तो हमको निकालना क्या है, रेजिस्टेंस। तो रेजिस्टेंस बराबर भी जान रहे थे कि वी वाई आई होता है। तो यहाँ से देखेंगे वोल्टेज कितना था पाँच और करंट कितना था एक एम्पियर था, तो आपको मिल जाएगा, इसको कैलकुलेशन करेंगे तो आपको मिल जाएगा पाँच ओम। इसके रेजिस्टेंस का यूनिट क्या होता है, ओम्स होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टू। तो यहाँ देखेंगे एक कोई सर्किट है जिसमें 12 वोल्ट का सप्लाई दिया गया है, बैटरी से कनेक्ट कर दिया गया है और चौबीस, चौबीस ओम का रेजिस्टेंस लगा हुआ है, तो इसमें करंट क्या होगा। तो अभी पढ़े थे ट्रायंगल से कि आई बराबर होता है वी why are, तो यहाँ से देखेंगे कि बारह बाई चौबीस हो गया, ट्वेल्व बाई ट्वेंटी फोर। जब इसको कैलकुलेशन करेंगे तो आपको मिल जाएगा जीरो पॉइंट फाइव एम्पियर। तो I hope कि आपको Ohm's law समझ में आया होगा। अब मिलते हैं नेक्स्ट video में।